साथियों, पढ़ो ऑनलाइन पर आपका स्वागत है। सरकारी नौकरियों की तैयारी के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म चलिए शुरू करते हैं।
Hello students, I welcome you all again. In this video, I am explaining you about कि डाइस की जो reasoning है वो कैसे करते हैं। लगभग हर एग्जामिनेशन में डाइस के एक या दो क्वेश्चन ज़रूर मिलते हैं, तो आपको ये कैसे सॉल्व करने हैं, तो लास्ट तक बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। और इस वीडियो को देखने के बाद गारंटी है कि आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे, कहीं भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डाइस की reasoning से। तो सबसे पहले अब इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या होता है उसको मैं समझा देता हूँ। तो जो डाइस होती है, जो पासा होता है, वो दो तरह के पासे होते हैं। एक तो होता है साधारण पासा जिसको जनरल डाइस बोलते हैं, और दूसरा होता है मानक पासा जिसको स्टैंडर्ड डाइस बोलते हैं। अब इनको कैसे पहचानना होता है, इनमें क्या अंतर होता है वो देख लेते हैं। तो जो जनरल डाइस होती है उसमें जो पड़ोसी सतह होती है उसका योग क्या आता है, सेवन आता है, सात आता है। जैसे यहाँ पर पड़ोसी का मतलब हो गया, दो का पड़ोसी क्या है, एक भी हो सकता है यहाँ पर और एक पाँच भी हो सकता है। तो यहाँ पर दो और पाँच मिलाकर कितना हो रहा है, सात हो रहा है। तो इस तरह की डाइस जहाँ पर पड़ोसी के साथ योग करने पर, उसके जितने भी पड़ोसी हैं उनमें से किसी भी एक के साथ योग करने पर अगर सात आ जाता है तो वो वाली जो डाइस होती है उसको हम जनरल डाइस बोलते हैं। तो किसी भी दो निकटवर्ती सतहों का योग सात होगा तो उसको हम साधारण पासा बोलते हैं। तो जैसे अब यहाँ पर अगर हमसे पूछ लिया जाए कि जो पाँच है उसके अपोजिट कौन-कौन से हो सकते हैं, तो सामने आपको कौन-कौन से दिख रहे हैं, दो और एक दिख रहे हैं पाँच के साथ। तो इसके अपोजिट में कौन-कौन से हो सकते हैं जो बच गए, तो बचे कौन-कौन से हैं, तीन, चार और छः। तो पाँच के अपोजिट में इसके जो विपरीत है, पाँच के जो विपरीत है उसमें आपको क्या मिलेंगे, तीन, चार या छः। ऐसे ही एक है, अगर हमसे एक के विपरीत पूछ लिया जाए तो एक के विपरीत हमें क्या मिलेगा, तीन, चार और छः। क्योंकि एक, दो, पाँच तो हमें दिख ही रहे हैं सामने से, तो उसके विपरीत में क्या मिल सकते हैं, तीन भी मिल सकता है, चार भी मिल सकता है और छः भी मिल सकता है। तो आपको ध्यान में रखना है जो साधारण डाइस होती है उसमें पड़ोसी सतह का योग क्या होता है, सात होता है। अगला जो पासा है वो होता है मानक पासा। तो मानक पासे में क्या होती है, जो विपरीत सतह होती है उसका योग सात होता है, विपरीत जो उसके अपोजिट हो। प्रत्येक दो विपरीत सतहों का योग क्या होना चाहिए, सात होना चाहिए। तो उस तरह का जो पासा होता है उसको मानक पासा बोलते हैं। जैसे एक है, अब हमसे कोई इसके विपरीत पूछ ले, एक के विपरीत क्या होगा, तो ये मानक पासा है तो इसके विपरीत क्या होगा, जो उसको सात बना दे, तो एक प्लस छः हमें क्या बनाकर दे देगा, सात। उसी तरीके से हमसे तीन का विपरीत कोई पूछ ले तो तीन के विपरीत में क्या हो जाएगा, चार। तीन प्लस चार दोनों मिलाकर कितना हो जाएगा, सात।
उसी तरीके से हमसे कोई अगर दो का विपरीत पूछ ले तो हम क्या बता देंगे, दो के विपरीत पाँच, इन दोनों का योग मिलाकर कितना हो जाएगा, सात। तो इस तरीके से आप मानक पासे में चेक कर सकते हैं। तो परीक्षाओं में कई बार मानक पासे पर प्रश्न पूछ लिया जाता है एक डाइस देकर, तो अगर आपको ये कॉन्सेप्ट पता होगा तो आप पहचान लेंगे। और कई बार साधारण डाइस पर भी प्रश्न मिल जाता है, तो अगर आपको ये कॉन्सेप्ट पता होगा तो पहचान लेंगे। तो मानक पासे में तो बिल्कुल फिक्स है कि एक आंसर मिलेगा, और अगर हम स्टैंडर्ड पासे की बात करते हैं, साधारण पासे की बात करते हैं, तो वहाँ पर अगर विपरीत पूछा है तो उस विपरीत में हमें तीन आंसर हो सकते हैं। जैसे यहाँ पर पाँच के विपरीत में तीन, चार, छः में से कोई भी हो सकता है, और उसी तरीके से एक के विपरीत में तीन, चार, छः में से कोई भी हो सकता है। तो परीक्षाओं में कई बार तीनों ही ऑप्शन दे देते हैं, तीन, चार, छः ऑप्शन भी मिल सकता है तो यही करेक्ट होगा। कई बार चार और छः ऑप्शन दे, दे देते हैं तो वही करेक्ट होगा। तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है कि ऑप्शन किस तरीके से दिए हैं। तो ये आगे हम सॉल्व करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया कि एक जनरल डाइस स्टैंडर्ड पासा क्या होता है और एक मानक पासा क्या होता है, इसको अच्छे से ध्यान में रखना है। तो अगला है साधारण पासे पर ही एक क्वेश्चन करके और देख लेते हैं। जैसे ये साधारण पासा है तो साधारण पासे में मैंने बताया कि जो पड़ोसी होता है उसके साथ उसका सम है, जो योग होता है वो सात होना चाहिए। तो यहाँ पर छः और एक है, तो इन दोनों का सम मिलाकर, एडजेसेंट का सम मिलाकर क्या हो गया, सात हो गया। तो इससे हमें पता चल गया ये कौन सा पासा है, साधारण पासा है। तो हमने इनका सम कर कर देखा तो छः प्लस दो करेंगे तो आठ आता, दो प्लस एक करेंगे तो तीन आएगा और एक प्लस छः करेंगे तो सात आएगा। तो हमें पता चल गया कि एक इस वाले कॉम्बिनेशन से हमारा ये क्या बन रहा है, सात बन रहा है, और सात बन रहा है तो पड़ोसी का सम सात आने पर वो क्या हो जाता है, साधारण पासा। तो हमसे यहाँ पर अपोजिट पूछा है, विपरीत पूछा है, एक के विपरीत क्या हो सकता है। तो एक के विपरीत जो हमें दिख रहे हैं उसके अलावा हो सकते हैं, तो दो और छः तो हो नहीं सकते, ये तो एक साथ ही दिख रहे हैं। तो बचे कौन कौन से, पाँच बचता है, चार बचता है, तीन बचता है। तो एक के विपरीत में पाँच, चार, तीन में से कोई भी हो सकता है। तो इस तरीके से आप मालूम कर सकते हैं। तो DICE REASONING में जो प्रश्न बनते हैं वो इन इन टॉपिक्स पे बनते हैं, ये हम कवर करने वाले हैं। जब पासे की एक स्थिति ही हो तब क्या करना है, पासे की दो स्थिति हो तब क्या करना है, ऐसे प्रश्नों को कैसे हल करना है, दो से अधिक स्थिति वाले पासों को कैसे हल करना है, खुला पासा है तो उसको कैसे हल करना है, और कुछ अदर क्वेश्चन बनते हैं जो वर्ड प्रॉब्लम्स होती हैं तो उनको कैसे करते हैं। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ भी ध्यान में रखनी है कि दो विपरीत सतह एक साथ नहीं दिखाई देती हैं। तो जो विपरीत सतह हैं वो एक साथ नहीं दिखाई देंगी। जैसे एक के विपरीत में पाँच, चार, तीन हो सकता है तो ये एक साथ नहीं दिखाई देंगी। तो दो विपरीत सतह एक साथ नहीं दिखाई देती, ये आपको ध्यान में रखना है।
तो यहाँ पर जब एक पासे की केवल दो स्थितियाँ दी जाती हैं तो उसके तीन टाइप हो सकते हैं। तो टाइप ए आप समझ लीजिए, टाइप बी समझ लीजिए और टाइप सी समझ लीजिए। टाइप ए में हम देख रहे हैं जब दोनों डाइस में एक ही संख्या समान हो, जब आपको दो डाइस दे रखी है और उनके अंदर एक संख्या समान हो तो उसको कैसे हल करते हैं। तो यहाँ पर दो डाइस दी हुई है और अगर हमने इन दोनों डाइस को देखा तो यहाँ पर एक संख्या समान है, जैसे इसके अंदर तीन है और यहाँ पर भी तीन संख्या क्या है, समान आ रही है। तो आपको क्या करना है, इसका एक क्लॉकवाइज पैटर्न बना लेना है। ये क्लॉकवाइज पैटर्न हो गया, ये क्लॉकवाइज हो गया और ये क्लॉकवाइज पैटर्न हो गया, ऐसे बना लेना है क्लॉकवाइज। ऐसे ही दूसरी डाइस का भी क्लॉकवाइज पैटर्न बना लेना है और क्लॉकवाइज जो कॉमन होता है वहीं से शुरू करना है। जैसे यहाँ से आपको स्टार्ट करना है क्लॉकवाइज पैटर्न और इसमें भी यहाँ से आपको स्टार्ट करना है क्लॉकवाइज, फिर क्लॉकवाइज आ जाएंगे और फिर क्लॉकवाइज आ जाएंगे। तो जो पहली डाइस है उसका क्लॉकवाइज हमने लिखा, तीन से हमने शुरुआत करी, तीन से शुरुआत करने के बाद अगला जो नंबर आ रहा है वो पाँच आ रहा है और उसके बाद अगला जो नंबर आ रहा है वो एक आ रहा है। तो हमने उनको ऐसे लिख लिया तीन पाँच एक। अब दूसरी डाइस में हमने तीन से शुरुआत करी थी तो तीन आ गया, तीन के बाद जो अगला नंबर है वो दो आ गया और दो के बाद अगला नंबर है वो क्या आ गया, चार। तो फिर इसके बाद हमने क्या किया, जो कॉमन आ रहा था उसको छोड़ दिया और जो अनकॉमन है उनको ऐसे सर्किल करेंगे। तो यहाँ पर हमें पता चल गया कि जो एक है उसके विपरीत दो, सीधा सीधा आपको पहचान लेना है कि पाँच के जो विपरीत है वो दो आ गया, एक के विपरीत चार आ गया, अब बचा क्या तीन, तीन के विपरीत हमें मालूम करना था तो तीन के विपरीत कौन सा नंबर छूट गया है, पाँच यहाँ पर हो गया, एक हो गया, दो हो गया, चार आ गया, तो कौन सा छूटा, छः। तो आप आसानी से पता लगेंगे, लगा लेंगे कि कौन सा छूट गया, छः। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो आप समझ गए होंगे कैसे आपको क्लॉकवाइज जहाँ से वो नंबर स्टार्ट हो रहा है उनको लिखना है और आपको जो कॉमन है उसके साथ साथ लिखते जाना है, अनकॉमन से आपको पता चल जाएगा। पाँच के विपरीत दो, एक के विपरीत चार, तो तीन के विपरीत कौन बचा, छः, सीधा सीधा ऐसे हो जाएगा। अगला जो टाइप है, जब दोनों डाइस में दो संख्या समान हो, तो जब दो संख्या समान दे रखी है, ये तो बहुत ही आसान होता है जब दो संख्या समान दे रखी होती है। जैसे यहाँ पर ए है और यहाँ पर भी एफ है, यहाँ पर ए है, यहाँ पर एफ है, तो यहाँ पर दोनों संख्या ए एफ यहाँ पर समान दे रखी है, समान दे रखी है, तो अपोजिट निकालना होता है तो सीधा सीधा है कि ई के अपोजिट क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो यहाँ पर जो बचा हुआ है, ई बचा हुआ था, तो ई के विपरीत यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो कितनी आसानी से सॉल्व हो गया। उसके बाद यहाँ पर ए और एफ है, उसके विपरीत सी और डी में से कुछ भी हो सकता है। अगर हमसे पूछें तो ए और एफ है, उसके विपरीत में सी या डी में से कोई भी हो सकता है, हम एकदम सही नहीं बता सकते, लेकिन हमें जो दिख रहा है उसके अंदर हम सही से बता सकते हैं कि ई के अपोजिट क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा जो दिख रहा है। अब तीसरा जो टाइप बनता है, जब दोनों में एक भी संख्या समान ना हो, जब दोनों में एक भी संख्या समान नहीं दे रखी तो उसको कैसे हल करना है, तो वही मैंने आपको बताया साधारण पासा और मानक पासा, वो भी ऐसे ही केस होते हैं। जब दोनों में एक भी संख्या समान ना हो तो उस कॉन्सेप्ट से भी कर सकते हैं और कुछ वैसा ही कॉन्सेप्ट ये है तो कैसे करना है यहाँ पर? जैसे यहाँ पर पाँच दो एक है और यहाँ पर छः तीन और चार है तो दोनों में से किसी में भी एक भी संख्या समान नहीं मिल रही है। तो हमें पूछा है कि वन के अपोजिट क्या होगा? तो यहाँ पर ये वन हो गया, इसके विपरीत क्या होगा? तो हमें इसके विपरीत पहचानना है। तो विपरीत पहचानना है पहचानना है तो हमें कॉमन सेंस लगाना है कि हमें जो सामने दिख रहा है, एक तो पाँच दिख रहा है, एक दो दिख रहा है। तो जो दिख रहा है वो तो हो ही नहीं सकता। बचा क्या? यहाँ पर यहाँ पर एक तो बच गया चार, एक बच गया तीन और एक बच गया यहाँ पर छः। तो एक के विपरीत चार भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है और छः भी हो सकता है। तो यहाँ पर अगर हमें ऑप्शन में तीन छः दे रखे होते तो तीन छः निकाल लेते। अगर हमें ऑप्शन में चार तीन वो भी होता, अगर हमें ऑप्शन में तीनों देख दे रखे हैं तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? थ्री सिक्स फोर। अगर कोई भी नहीं होता तो हम नन ऑफ़ द अबव कर देते। तो यहाँ पर ऑप्शन में हमें सबसे बेस्ट आंसर यही मिल रहा है तो इसका आंसर ये हो जाएगा। यहाँ पर दो तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये तो हमें सामने से नज़र आ रहा है, ये तो विपरीत में हो ही नहीं सकता। एक भी नहीं हो सकता, क्योंकि यह भी हमें सामने से नज़र आ रहा है। तो इस तरीके से हम मालूम कर सकते हैं। तो जो दूसरा डाइस होता है वो हमें बस कंफ्यूजन करने के लिए दिया होता है, इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ी। ये बनाकर दिखा रखा है कि छः तीन चार में से कोई एक होगा, तो हमें बस कंफ्यूजन करने के लिए दूसरा डाइस दिया हुआ होता है, हमारा जो आंसर है वो एक डाइस से ही निकल कर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको तीन टाइप के हैं उनको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो अभी कुछ प्रैक्टिस सेट हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर प्रैक्टिस सेट है, ये वाला जो टाइप है, अगर दोनों में कोई एक कॉमन नंबर दिया हो तो उसको कैसे सॉल्व करना है। तो यहाँ पर कॉमन नंबर क्या दे रखा है, सिक्स दे रखा है और इसमें सिक्स दे रखा है। तो वही हमको क्या करना है, क्लॉकवाइज जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहाँ से क्लॉकवाइज, जहाँ से स्टार्ट हो रहा है क्लॉकवाइज और उस पर आ जाना है। फिर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तो क्लॉकवाइज यहाँ पर आ जाना है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है क्लॉकवाइज यहाँ आ जाना है, यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है क्लॉकवाइज यहाँ आ जाना है। तो यहाँ पर हमारा जो नंबर है वो सिक्स हो गया, सिक्स टू और थ्री, सिक्स टू और थ्री। उसके दूसरे डाइस में हम देख लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा सिक्स वन और फोर। तो हमें सिक्स और सिक्स दोनों कॉमन आ गए, इसको छोड़ देंगे अभी। टू का अपोजिट क्या हो जाएगा, टू के विपरीत वन हो जाएगा, तीन के विपरीत चार हो जाएगा, तो बचा क्या छः, छः के विपरीत क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो हमें इन डाइसों में से अब पहचानना है कि हमारा जो जवाब है वो कौन सा होगा। तो हम देखें चार पाँच और छः, तो चार पाँच छः हमें सामने से दिख रहे हैं, तो पाँच और छः तो क्या है, विपरीत हैं, तो ये नहीं हो सकते एक साथ। उसके बाद चार तीन और पाँच हैं, तो यहाँ पर तीन और चार एक दूसरे के विपरीत हैं तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी गलत हो गया। उसके बाद दो, एक, ये एक दूसरे के विपरीत हैं, अगर यहाँ से हम देखें तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी गलत हो जाएगा। उसके बाद पाँच, तीन और दो तो हमारे पास क्या बचा? एक तो पाँच यहाँ पर है, उसके अलावा तीन किसी का विपरीत हो सकता है और दो किसी का विपरीत हो सकता है तो हमारी कौन सी डाइस का आंसर करेक्ट हो जाएगा? डी का। तो ये हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा डी पर। अगला टाइप है वन नंबर इज़ कॉमन. तो अगले में अगर एक नंबर कॉमन दे रखा है तो हम कैसे सॉल्व करें उसको? तो यहाँ पर टू फाइव थ्री दे रखा है और थ्री वन फोर दे रखा है, तो हमसे पूछ लिया अपोजिट ऑफ फाइव बताना है हमें, अब फाइव का अपोजिट बताना है, तो वही जो कॉमन नंबर है उसको सर्किल कर लो, दूसरा उसको सर्किल कर लो, फिर वहीं से क्लॉकवाइज चलो, थ्री से क्लॉकवाइज चले तो फाइव आया, लिख लिया इस तरीके से, थ्री के बाद फाइव आ गया, फाइव के बाद क्लॉक चले तो टू आ गया, तो इस तरीके से उसके बाद हमने टू यहाँ पर लिख लिया। अब अगली डाइस पर आ गए, सेकंड डाइस पर थ्री से स्टार्ट किया तो थ्री लिख लिया, थ्री के बाद क्लॉकवाइज चलने पर वन आ गया तो वन लिख लिया, वन के बाद क्लॉकवाइज चलने पर फोर आया तो फोर लिख लिया। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर बना लिया। तो अब हमने देख लिया कि पाँच के विपरीत क्या मिला हमें, एक मिल गया, दो के विपरीत हमें चार मिल गया, तो क्या बचा हमारे पास तीन के विपरीत, तो तीन के विपरीत हमारे पास क्या आ जाएगा, छः आ जाएगा। तो हमारा यहाँ पर जो आंसर है तीन के विपरीत का छः, पर हमसे पूछा क्या गया है कि पाँच के विपरीत, तो पाँच के विपरीत हमारा क्या रहेगा एक। तो यहाँ पर ये आंसर आ जाएगा डी कि पाँच के विपरीत हमें यहाँ पर क्या मिल जाएगा एक, तो आंसर हो गया एक। तो इसको हम डाइस पर इस तरीके से भी शो कर सकते हैं, चार हो गया, छः हो गया और एक हो गया। अगला क्वेश्चन है टू नंबर इज कॉमन, अगर दो नंबर कॉमन होते हैं तो उनको कैसे सॉल्व करते हैं उसका प्रैक्टिस सेट लगा लेते हैं। तो यहाँ पर टू और सिक्स यहाँ पर दे रखे हैं और यहाँ पर फोर है, यहाँ पर फोर टू, तो यहाँ पर दो नंबर कॉमन आ गए, एक तो टू और फोर यहाँ पर कॉमन आ गया, एक टू और फोर यहाँ पर कॉमन आ गया। तो मैंने आपको बताया कि जब दो कॉमन आ जाए तो उसके अपोजिट में देख लेते हैं, तो क्या बचा सिक्स और थ्री बचा, तो सिक्स के जो, जो नंबर बच जाते हैं वही एक दूसरे के विपरीत होते हैं। तो यहाँ पर छः के विपरीत क्या आ जाएगा तीन आ जाएगा, छः के विपरीत यहाँ पर तीन आ जाएगा, तो छः के विपरीत तीन वाला ये आंसर हो जाता है, छः के विपरीत हमें पूछा है। अब बात आती है कि दो और चार के विपरीत कौन सा हो सकता है, तो दो और चार के विपरीत एक या पाँच में से कोई भी एक हो सकता है यहाँ पर। तो हमें अब डाइस में से इसमें से सिलेक्ट करना है, तो हम देख रहे हैं यहाँ पर तीन और छः, तीन और छः नहीं हो सकता है, एक दूसरे के एक दूसरे के साथ नहीं आ सकता है क्योंकि ये एक दूसरे के विपरीत है, तो ये गलत हो जाएगा। एक और दो और चार, तो एक और दो और चार, तो दो और चार के विपरीत क्या होगा? दो या चार के विपरीत एक हो सकता है, सात में नहीं हो सकता, तो ये भी गलत हो जाएगा। उसके बाद एक, चार और पाँच, तो एक और पाँच, एक पाँच के विपरीत में दो या चार हो सकता है, चार सात में नहीं हो सकता, तो ये भी गलत हो जाएगा, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है। एक, तीन और पाँच, तो एक एक अपोजिट में जा सकता है, पाँच अपोजिट में जा सकता है और तीन अपोजिट में जा सकता है, विपरीत में जा सकता है। तो ये वाला जो आंसर है, ये वाली जो डाइस है, ये करेक्ट हो जाएगी, तो इसका सही आंसर है वो हो जाएगा डी। सो अगला जो क्वेश्चन है वो क्या है कि type three when two number is common on three dice, तीन डाइस दे दिए हमें कंफ्यूजन करने के लिए और उस पर दो नंबर कॉमन हमें दे दिए। जैसे यहाँ पर कॉमन देखोगे आप तो फोर और फाइव कॉमन दिख गया, फोर और फाइव यहाँ पर कॉमन दिख गया, तो हमें कंफ्यूज नहीं होना, हमें तो अपना वही, जैसे यहाँ पर तीन नंबर है, हमें तीन नंबर यहाँ से उठा लिया और एक और डाइस पर हमें क्या मिल गया, तीन नंबर मिल गया। तो तीन नंबर मिलने के बाद हमने क्लॉकवाइज चलना है, तो हमने लिख लिया तीन नंबर को यहाँ पर। उसके बाद तीन के बाद एक आ रहा है तो एक को यहाँ पर लिख लिया और फिर एक के बाद दो आ रहा है तो दो को यहाँ पर हमने लिख लिया। उसके बाद हम अगली डाइस पर गए तो तीन क्लॉकवाइज चलेंगे तो तीन लिख लिया, तीन के बाद अगला जो है वो पाँच आ जाएगा और पाँच के बाद जो अगला नंबर है वो चार आ जाएगा। तो हमने यहाँ पर देखा कि एक के जो विपरीत है वो पाँच आ गया, दो के विपरीत यहाँ पर चार आ गया। तो हम देख सकते हैं कि तीन के विपरीत क्या बचेगा, छः बचेगा। तो तीन के विपरीत यहाँ पर छः आ गया। तो इस तरीके से हमसे क्या पूछा था कि चार के विपरीत क्या हो सकता है, तो चार के विपरीत हमारा जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, टू। तो चार के विपरीत आंसर यहाँ पर टू हो जाएगा। नेक्स्ट टाइप है, जब पासे को खोलकर दिया जाता है, खुले हुए पासे में एक छोड़कर दूसरी सतह एक दूसरे के विपरीत होती है। ये आपको ध्यान में रखना है कि खुले हुए पासे में एक छोड़कर दूसरी सतह एक दूसरे के विपरीत होती है। तो कैसे, जैसे ये एग्जाम्पल के फॉर्म में दे रखा है, तो हमसे पूछें कि एक के विपरीत क्या होगा, तो एक छोड़कर मैंने बताया, तो एक छोड़कर दो छूट गया तो उसके विपरीत यहाँ पर तीन आ गई, ठीक है। उसके बाद दो के विपरीत क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, और यहाँ पर पाँच के विपरीत क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। हो गया आसानी से। तो पाँच के विपरीत छः, एक के विपरीत तीन, दो के विपरीत चार। अब ये दूसरा पैटर्न है, इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक छोड़कर एक, तो सबसे पहले एक छोड़कर एक कर लेते हैं, तो एक के विपरीत यहाँ पर क्या हो जाएगा, पाँच हो गया। उसके बाद दो के विपरीत यहाँ पर क्या हो गया, तीन हो गया, और ये बच गया था चार के विपरीत क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। हो गया सॉल्व कितनी आसानी से। तो इसमें एक के विपरीत पाँच, दो के विपरीत छः, चार के विपरीत दो के विपरीत तीन, चार के विपरीत छः। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर देख लीजिए आप, वही एक छोड़कर एक, तो पाँच के विपरीत यहाँ पर क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। उसके बाद दो के विपरीत यहाँ पर क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, और एक के विपरीत यहाँ पर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो ये बहुत आसानी से खुले हुए पासे हो जाते हैं। तो एक के विपरीत चार, पाँच के विपरीत तीन, दो के विपरीत छः।
अगला प्रश्न है, कुछ ऐसा ही है। अब हमें पहचानना है यहाँ पर कि एम एन और पी के विपरीत क्या होगा और कौन सी डाइस पर हो सकता है। तो वही हमें एक छोड़कर एक करना है। तो एम एक छोड़कर किया तो पी पर गया, एक के विपरीत तो एम के विपरीत पी हो गया, एम के विपरीत पी यहाँ पर हो गया। उसके बाद आर के विपरीत क्यू हो गया एक छोड़कर, तो आर के विपरीत यहाँ पर क्यू हो गया। अब बचा कौन सा है, वही लास्ट वाला हो जाएगा, तो एन के विपरीत यहाँ पर टी हो गया, एन के विपरीत टी हो गया। तो इसमें से हमें पहचानना है कि हमारा आंसर कौन सा होगा। तो जो विपरीत में हमें दिख रहे हैं वो एक साथ हमें किसी डाइस में दिख जाते हैं तो वही आंसर हो जाएगा। तो एम एन और आर, एम एन आर हमें एक साथ दिखेंगे या फिर पी क्यू टी हमें एक साथ दिखेंगे। तो हमें जिस टाइप डाइस पर ये या फिर ये एक साथ दिख रहे हैं वही हमारा आंसर होगा। तो हमें इस डाइस पर एम एन आर एक साथ दिख रहे हैं और किसी डाइस पर हमें पी क्यू टू दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं वो देख लेते हैं एक बार। नहीं है, नहीं है, नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि three dice given find opposite, तीन डाइस दे रखी है, अपोजिट फाइंड आउट करना है। तो उसमें कैसे हमें अपोजिट फाइंड आउट करना है तीन डाइस के अंदर। तो तीन डाइस के अंदर हम देख लेंगे सिंगल कॉमन दे रखा है, डबल कॉमन दे रखा है। तो यहाँ पर six one four five three six और फोर वन, तो यहाँ पर हमने देखा कि वन और फोर यहाँ पर कॉमन है, इस डाइस के साथ कॉमन है। तो मैंने आपको बताया था कि तीन या चार डाइस कंफ्यूजन करने के लिए दी, दे दी जाती हैं, आपको वही बेसिक कॉन्सेप्ट सप्लाई करने होते हैं। तो एक और चार, एक और चार यहाँ पर आपको मिल गया सेम। अब आपको क्या करना है, जब एक चार है तो दो के विपरीत कौन आ जाएगा, दो के विपरीत क्या आ गया, छः आ गया। तो सीधी सी बात है, दो के विपरीत यहाँ पर क्या आ जाएगा, छः। और हमसे क्या पूछा था कि अपोजिट ऑफ टू, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब यहाँ पर फोर डाइस दे दिए हैं, फोर डाइस सभी का कोई काम नहीं है, बस हमें पहचाननी है हमारे काम में कौन कौन सी डाइस आ सकती हैं, उन्हीं से हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर हमने देखा कॉमन क्या क्या दे रखा है, तो फाइव और सिक्स हमें यहाँ पर कॉमन मिल गया, फाइव सिक्स हमें यहाँ पर कॉमन मिल गया। और हमसे पूछा है अपोजिट ऑफ थ्री, तो अपोजिट ऑफ थ्री क्या हो जाएगा, सीधा सीधा फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, फोर यहाँ पर आंसर आ जाएगा। तो थ्री का अपोजिट हो गया यहाँ पर फोर, सिक्स का अपोजिट हो गया टू और वन का अपोजिट हो गया फाइव। तो आपने नंबरिंग की है तो इसमें वही कॉन्सेप्ट है, एक छोड़कर एक। तो पी एन उसके बाद तीसरे नंबर में यहाँ पर डब्लू मिल रहा है, तो पी के अपोजिट क्या आ जाएगा, डब्लू आ जाएगा। एक छोड़कर एक हमने कर दिया। उसके बाद नीचे से स्टार्ट कर देंगे तो एक छोड़कर एक, तो आर के अपोजिट क्या हो जाएगा यहाँ पर, आर के अपोजिट क्यू हो जाएगा। आर के अपोजिट एक छोड़कर एक, आर के अपोजिट क्या हो गया, क्यू हो गया। तो आर के अपोजिट क्यू आ गया और पी के अपोजिट डब्लू आ गया। बचा क्या, एन बचा, तो एन के अपोजिट आपको पता चल जाएगा, एन के अपोजिट क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा। इस तरीके से आप कर सकते हो इस क्वेश्चन को।
तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। तो अभी मैंने आपको बताया कि विपरीत आपको चूज करना है, जैसे ए बी और सी, एक छोड़कर एक, तो ए के विपरीत क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो ए के विपरीत क्या आ गया, सी आ गया। ऐसे ही डी के विपरीत क्या आ जाएगा, ई आ जाएगा। बी को छोड़ देंगे तो डी के विपरीत ई आ गया, डी के विपरीत ई आ गया। और अब बी के विपरीत क्या रहेगा, बी बचा है तो बी के विपरीत ये वन टू थ्री फोर के जो नंबर हैं ये इसके विपरीत होंगे। तो ये कुछ इस तरीके से बी के विपरीत में आ जाएंगे, वन फोर और थ्री टू। अब ये कैसे इसमें से डाइस में से पहचानने हमें ये जो आंसर दे रखा है, तो सबसे पहले तो हमें चेक करना है कि सी और ई, ए और डी एक साथ किस डाइस में आ रहे हैं। तो बी और डी एक साथ ये तो हो नहीं सकते, बी और डी तो एक साथ, तो ये कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर। उसके बाद डी और ए, डी और ए एक साथ यहाँ पर हो सकते हैं, तो डी और ए ये आंसर हो सकता है इसका। उसके बाद ई और सी, ई और सी विपरीत किस में आ रहे हैं इसमें, तो ये इसका आंसर हो सकता है। तो यहाँ पर ये दो आंसर हो सकते हैं, सी और डी हो सकते हैं कि ये भी नहीं हो सकता। तो हमारे पास दो आंसर मिल रहे हैं, बी और डी में से कोई एक हो सकता है। अब हमें देखना है कि ई, ई के जस्ट बगल में कौन सा नंबर है, तो ई के जस्ट बगल में थ्री है, तो यहाँ पर भी ई के जस्ट बगल में क्या है, थ्री है, तो इसके चांसेस हो सकते हैं। फिर यहाँ पर हमें चेक करना है कि ए के जस्ट बगल में क्या है, फोर है, ए के जस्ट बगल में यहाँ पर क्या है, वन है, तो यहीं पर गड़बड़ हो गई है। यहाँ पर ए के जस्ट बगल में क्या होना चाहिए था, फोर होना चाहिए था, तब हम आगे सोच सकते थे। और उसके बाद जो दूसरा लॉजिक हमें लगाना है कि अगर क्लॉकवाइज गिवन है, जैसे क्लॉकवाइज गिवन है वन टू थ्री और फोर करके क्लॉकवाइज गिवन है, तो आउटपुट में एंटी क्लॉकवाइज होता है, तो जो आउटपुट है उसमें क्या हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज। तो यहाँ पर हम ये भी चेक कर लेते हैं कि एंटी क्लॉकवाइज है कि नहीं है। तो वन टू थ्री और फोर ये एंटी क्लॉकवाइज सीक्वेंस में दे रखे हैं, तो जो सबसे बेस्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको जो डाइस के जितने भी क्वेश्चन हैं, आप कोई भी बुक उठा लीजिए, किसी भी सैम्पल बुक को उठा के सैम्पल पेपर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करके देख लीजिए, आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
साथियों प्लीज ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें जिससे आपकी कोई क्लास मिस न हो।
PhadO OnlinE आपका बहुत बहुत धन्यवाद।